Hello friends, welcome back. आज बनाते हैं हम हेल्दी corn snacks. ये आलू उबले हुए थे जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें मिक्स करेंगे ये कॉर्न। कॉर्न को भी मैंने अच्छे से उबाल लिया था नमक डाल के और उसके बाद इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लिया दरदरा सा इस तरह से। इसमें डालेंगे थोड़ी सी शिमला मिर्च, बिल्कुल बारीक कटी हुई डालनी है और अपने टेस्ट के अनुसार मिर्च डालनी है हरी वाली, आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें जाएंगे मसाले, नमक टेस्ट अनुसार, लाल मिर्च पाउडर कश्मीरी वाला, मिर्चें दरदरी जो पिसी हुई होती हैं लाल वाली, हल्की सी काली मिर्च और चाट मसाला। आप अपने टेस्ट के अनुसार कोई भी मसाले जो हैं ऐड कर सकते हैं। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी वेजीज अच्छी तरह मिक्स हो गई हैं। अब इसमें हम हेल्दी एक चीज़ और डालेंगे जो है कि ये ओट्स। इस ओट्स को मैंने दरदरा पीस लिया है, ग्राइंड कर लिया है। इसे भी मिक्स कर लेंगे। आप अपनी पसंद की कोई भी वेजेस इसमें डाल सकते हैं। मेरे पास जो इस टाइम अवेलेबल थी मैंने वो सब डाल दी इसमें। हाथ की हेल्प से इसको अच्छे से गूंथ लेंगे ताकि एक साथ मिल जाए सारा। ये सब मिक्स हो गया, एक साथ मिल गया है। अब इस डो से हम एक शेप देंगे टिक्की की, जैसे टिक्की होती है ना, इस तरह से इसकी शेप दे देंगे। और बाकी आप अपनी मनपसंद कोई भी शेप दे के इसे कर सकते हैं फ्राई। डीप फ्राई भी कर सकते हैं, शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। एक शेप मैंने टिक्की की तैयार कर ली है और बाकी मैं बच्चों के लिए बनाऊंगी छोटी-छोटी टिक्कियाँ, जिससे बच्चे जो हैं वो भी खाएं इसको, healthy snacks को और इन्जॉय करें और उनका मन भी करे खाने के लिए, जो बच्चों को पसंद होती है डिफरेंट डिफरेंट शेप। आप चाहें कोई से भी शेप दे सकते हैं। अब इसमें से हम शेप दे देंगे। इस तरह से मैंने सारी शेप्स दे दी हैं और फ्राई पैन जो है हमारा गरम है। इसमें मैंने हल्का सा तेल लिया है, बिल्कुल हल्का सा। इसको हम शैलो फ्राई करेंगे।
अब सभी टिक्कियों को हिलाते हुए तेल में इस तरह से छोड़ते जाएँगे। अब फ्राई पैन को इस तरह से हिलाएँगे तो हमारी एक तरफ़ से सिकती जाएँगी। इसको आप कवर भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें क्या है, हमारे कॉर्न भी बॉइल्ड हैं और, और जो आलू हैं वो भी हमारे बॉइल्ड हैं, तो कुछ भी कच्चा नहीं रहेगा। सिर्फ हमें इसको एक करारापन, क्रिस्पीपन देना है। इस तरह से पलटते पलटते इसको सेक लेंगे अच्छे से करारे होने तक। अब हम दूसरी तरफ से भी पलट के सेकेंगे इसे। अब इसको हम दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे, इस तरह से हिलाते जाएंगे। जिस तरह से ये गोल्डन गोल्डन आ रहा है ना, इसी तरह से दूसरी तरफ से भी आ जाना चाहिए। ये जो दो शेप्स मैंने अलग से दिए हैं, इसको मैं अलग से सेकूंगी। ओट्स मैंने ये जो ग्राइंड कर रखे थे ना, जो पाउडर था वो लिया है। इसको अच्छे से फैला लेंगे और ये टिक्की के ऊपर इस तरह से चिपका देंगे, कवर कर लेंगे इससे। मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और मेरे snacks को एंजॉय करना।